काहानिया मेरे प्यारे दोस्तो आपके लिए लाए हैं एक सुन्दर सी काहानी काहानी छोटी पर बात वड़ी टोलीजिये आज हमारी काहानी इस प्रकार है एक साधू था वो नदी की किनारे घाट पर बेट कर चिलाय करता था जो चाहोगे सो पाओगे जो चाहोगे सो पाओगे इन शब्दों को कई लोगों ने सुना और समझते थे ये तो पागल है बोलता रहता ऐसे बहुत से लोग वहाँ से गुजरते थे पर उनकी बात अबर कोई ध्यान नहीं देता था सब उसके समझते थे इसका दिमाग तो खिसक गया एक दिन की बात है एक युबक उहाँ से गुजर आता उसने उस साधू की आवाज सुनी कि जो चाहोगे सो पाओगे जो चाहोगे सो पाओगे ये सुनते ही युबक ने साधू की पास जाने की सोचा और सादु की पास पहुंच गया और सादु की पास पहुंचते हैं उसने सादु जी से पूछा माहराज, आप बोल रहते कि जो चाहोगे सोप आओगे तो क्या आप मुझे वो दे सकते हो जो मैं चाहता हूँ सादु उसकी बात सुनकर बोला हाँ वेटा तुम जो चाहते हो मैं उसे जरूर दूँगा बस तुम्हें मेरी बात माननी होगी लेकिन पहले ये बताओ कि तुम्हारी आखिर इच्छा क्या है तुम्हें चाहिए क्या युबगवला मेरे एक बहुत बड़ी फ्वाइश है कि मैं हीरों का एक बहुत बड़ा बेपारी बनना चाहता हूँ संथ जी मुस्कुराए मुस्कुरा कर बोले कोई बात नहीं मैं तुम्हें एक हीरा और एक मोती देता हूँ उससे तुम जितने भी हीरा मोती बनाने चाहोगे तो बना पाऊगे और ऐसा कहते हुए साधू ने अपना हाथ आदमी के हातली पर रखते हुए कहा पुत्र मैं तुम्हें दुनिया का सबसे अनमोल हीरा दे रहा हूँ लोग इससे समय कहते हैं और इसे तेजी से अपने मुठी में पकड़ लो और कभी मत गवाना तुम इसे जितना चाहे उतना हिरा बना सकते हो इवक अभी कुछ सोची रहा था कि साधू उसके दूसरी हातली पकड़ते हुए बोला पुत्र इसे पकड़ो यह दुनिया के सबसे किम्ती मोती है लोग इसे धर्य कहते हैं जब कभी समय देने के वावजुद परिणाम ना मिलता है तो इस किम्ती मोती को धारण कर लेना याद रखना जिसके पास यह मोती है वो दुनिया में कुछ भी प्राप्त कर सकता है युवक गंभिरता से साधू की बात पर वीचार करते हुए आस्टेनिय नजरों से निश्चें करता है कि आज से वो कभी अपना समय वरवाद नहीं करेगा और हमेशा धर्य से काम करेगा और ऐसा सोचकर वो हिरे के एक बहुत बड़े वेपारी का काम शुरू करता है और आपने मेहनत और इमांदारी के बल पर एक दिन वो खुद बहुत बड़ा हिरों के वेपारी बन जाता है मेरे प्यारे दोस्तों ये कहानिया में यहीं सिखाती है समय और धर्य वो दो हिरे मोती हैं जिनके बल पर हम बड़े से बड़ा लक्षे को प्राप्त कर सकते हैं जरूरी है कि हम अपनी किम्ती समय को वरवाद ना करें अपनी मंजिल तक पहुँचने के लिए धरी के साथ काम लें मुसीबत आएगे मुश्किले आएगी तकली पे आएगी अर्चन आएगी लोग क्या क्या सोचेंगे क्या बोलेंगे लेकिन अपना लक्ष को तांते हुए उस मंजिल तक पहुँचने के लिए इरादों को मजबूत करें धरी की साथ चलते चलें कभी उतर जाएंगे कभी चड़ जाएंगे ऐसे बहुत सारी जीवन की घटनाओं में क्योंकि रास्ते पर जब कोई गाड़ी चलती है न तो वो भी अबडखवड को लेकते हुए अपने मंजिल पर पहुँचता है कोई भी रहा आसान नहीं होती है आसान बनाने के लिए मजबूत संकल्प उमंग उत्सा और दिल में नेक जज़वात होनी चाहिए जो एक कहान यहां सिखा रही है कि धर्यर हमारी अंदर इतना विशाल सागर की तरह हो कि हम कभी तूटे नहीं तब हम अपना लक्ष प्राप्त कर सकते हैं जीवन में कुछ भी चाहिए वो प्राप्त कर सकते हैं यह साध होने ही यह स्विम समय कह रहा है जो चाहिए वो पाईए जो चाहोगे वो पाऊगे यह हरे कान में गुजरा है बस यह दो मेरे प्यारे दोस्तों अगर यह कहान आपको अच्छी लेगी तो कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए धेंक्यू धन्यवाश शुक्रिया ओम शान्ति ओम शान्ति ओम शान्ति